Very very good morning to all of you. तो डियर स्टूडेंट, आज आपकी macro economics की फर्स्ट क्लास है और macro economics आपका माइक्रो इकोनॉमिक्स से बिल्कुल डिफरेंट है और ये इस चीज पे हम डिस्कशन भी करेंगे और, और differentiate between micro economics and macro economics, ये पर्टिकुलर एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे भी डिस्कस करेंगे। लेकिन macro economics माइक्रो इकोनॉमिक्स से अगर आप कंपेयर कर रहे हैं कि जिस तरीके से आपने माइक्रो इकोनॉमिक्स को मैनेज करा था और जिस प्रकार से अब आप macro economics को मैनेज करोगे, उस पर्सपेक्टिव से मैं आपको बताता हूं कि macro economics comparatively micro economics से डिफिकल्ट है, क्योंकि माइक्रो इकोनॉमिक्स में क्वेश्चन स्ट्रेट और सीधा पूछे जाते हैं, डायरेक्ट पूछे जाते हैं, बट macro economics में क्वेश्चंस को एज अ केस स्टडी की फॉर्म में या फिर क्वेश्चन को ट्विस्ट करने की पॉसिबिलिटीज बहुत ज्यादा रहती है। तो अगर आपके पास में डीप नॉलेज है, कॉन्सेप्ट्स है आपके पास में, तब उस क्वेश्चंस को आप पिक कर पाएंगे। अदरवाइज आपके पास में दो से तीन क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं कि आपको आता भी है बट क्वेश्चन एक अलग तरीके से पूछा गया है, इसके से क्वेश्चन आपके स्किप हो सकते हैं। माइक्रो के कंपेरेटिवली मैक्रो का सिलेबस काफी ज्यादा है, ये भी बिल्कुल सच है। तो कुछ बातें हैं, एक तो सिलेबस जो है माइक्रो के कंपेरेटिवली ज्यादा है, दूसरा कि क्वेश्चंस के अंदर यहाँ पर आपके पास में डायरेक्ट नहीं होते, थोड़े से क्वेश्चन ट्विस्ट होते हैं, और तीसरी चीज है कि बहुत नई नई चीजें इसमें पूछने की गुंजाइश है। तो इसलिए आपको इसको माइक्रो जितना आप इंपॉर्टेंस मत दीजिएगा, माइक्रो से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस लेकर के चलना। आपका सिक्स सेमेस्टर है, अगर यहां पर बैक का मतलब सीधा और सीधा आपका होगा कि आपका एक साल पूरा स्पॉइल हो गया। और macro economics में सबसे ज्यादा बैक लगती है और उसके बाद फिर वो बैक रिपीट होती है। तो मैं जितने भी स्टूडेंट्स मैंने देखे हैं, अगर उनका कहीं बैक है तो macro economics लेकर के घूम रहे हैं। macro economics का मतलब सिर्फ national income नहीं है, यहां पर हर चैप्टर में national income इन्वॉल्व है, बट पूरा चैप्टर जब आप अंदर जाएंगे तो बिल्कुल ही डिफरेंट मिलेगा जो अभी तक आपने अपने ट्वेल्थ क्लासेस में macro economics आप लोगों ने स्टडी की थी, उससे ये अंदर बिल्कुल अलग मिलेगा, न्यूमेरिकल बिल्कुल आपको अलग मिलेंगे इसके। इसलिए ट्वेल्थ वाला macro economics इसको अपने माइंड में मत सोचिएगा। क्लियर है? हाँ, इंट्रोडक्शन बेसिक्स तो ट्वेल्थ से ही आपका स्टार्ट होगा, बेसिक कुछ उसी स्तर का होगा, पर जो एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे और जो अंदर फिर आपको कंटेंट मिलेगा वो बिल्कुल ही अलग होगा। और एग्जाम में क्वेश्चन ट्वेल्थ वाला रिपीट नहीं मारेगा, बिल्कुल डिफरेंट क्वेश्चन रिपीट मारेगा। माइक्रो इकोनॉमिक्स में क्या रहता है कि आपका इलेवंथ में जो आपने माइक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ा है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी रिपीट मार देते हैं, पर मैक्रो में एक सिंगल क्वेश्चन पांच में से आपको नहीं मिलने वाला जो कि आपने ट्वेल्थ में पढ़ा है और वही आपके पेपर में आया है। तो इसलिए बिल्कुल नया है और बिल्कुल नए सिरे से आपको इसको लेना है। माइक्रो इकोनॉमिक्स में आप लोग अपना एक एक्सपीरियंस रहा है मेरे साथ में बैचेस में पढ़ने का, और आप में से कुछ बच्चे सकते हैं नए भी जुड़े, तो जिस प्रकार से जो पढ़ाया गया था आपने अगर उसको इंपॉर्टेंस दे दिया तो पूरा पेपर आपका उसमें से ही आया। उसी प्रकार से macro economics में मैं आपको जो पढ़ाऊंगा पूरा का पूरा एग्जाम आपका उसमें से ही आएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं, टाइम को थोड़ा और वेस्ट किए बिना।
Macro economics और फर्स्ट चैप्टर आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं national income. सबसे पहले, क्योंकि हर एक चैप्टर में national income के ऊपर डिस्कशन है, national income से चीजें रिलेट हो रही हैं। जब national income ही कॉन्सेप्ट आपका क्लियर नहीं है होगा तो फिर आप उन बाकी इनसे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है उसको भी आप पिक नहीं कर पाओगे। तो सबसे पहला है कि सर national income क्या है। तो देखिएगा आपके सामने जैसे कि इमेजेस लग रही है दादा भाई नौरोजी की, तो इन भारत में सबसे पहले national income को काउंट करने वाले दादा भाई नौरोजी ही थे। अब सवाल है कि सर national income क्या है और क्यों है। तो national income एक तो होता है भैया, जैसे कि आप मुझसे बोलोगे सर आनंद सर की इनकम, तो आनंद सर तो अपनी इनकम बताएंगे, ठीक है ना। मिस्टर एक्स इनकम, तो मिस्टर एक्स की इनकम बताई जाएगी। बट national income में, नेशनल में तो कौन कौन आता है? नेशनल में तो मैं भी आता हूं, आप भी आते हैं, आपके फादर भी आते हैं, आपके फ्रेंड भी आते हैं, मेरे भी फ्रेंड आते हैं, मेरे भी फादर आते हैं, हम सब आते हैं नेशनल के अंदर। तो national income के अंदर इंडिविजुअली, नहीं तो मेरी इनकम पे बात हो रही है, नहीं तो आपकी इनकम पे बात हो रही है। national income में जो भी इस नेशन में आते हैं, जो भी इस नेशनल के अंदर आते हैं, उन सभी की इनकम की यहां पर बात कर रहे हैं और उन सभी की इनकम को हम क्या बोलते हैं, national income बोलते हैं। मैंने बड़े साधारण शब्द में बताया, आगे डिटेल में डिस्कशन चलेगा। और आप दूसरे वे में आप ये भी कह सकते हो कि देखिएगा एक साल में बहुत सारे, देखिए किसी की भी इनकम अपने आप ही क्रिएट नहीं हो जाती है। इनकम के लिए आपको या तो किसी गुड्स का प्रोडक्शन करना पड़ता है या तो आपको किसी सर्विसेज को प्रोड्यूस करना पड़ता है। अगर आपके घर में देख लीजिए, जो भी आया, आप आपके आस पड़ोस देख लीजिएगा, जो भी कोई काम कर रहा है, या तो वो गुड्स का प्रोडक्शन कर रहा है या तो वो सर्विसेज का प्रोडक्शन कर रहा है। गुड्स का प्रोड्यूस करने से रिलेटेड हो गया कि वो मैन्युफैक्चरिंग कर रहा हो, क्या पता, तो वो गुड्स का प्रोडक्शन कर रहा है। नहीं तो जो गुड्स बना हुआ है उसको डिलीवर कर रहा है यहां से वहां। आपके गली में जो दुकानदार खुला हुआ है गली मोहल्ले में, वो क्या है, वो सर्विस का प्रोडक्शन कर रहा है, वो कोई गुड्स नहीं बना रहा है। जो गुड्स बना हुआ आया उसको आप तक पहुंचा रहा है, तो बीच में बस एक मीडिएटर एज अ सर्विस वो जो आपको प्रोवाइडर है। तो बच्चे जो भी आप देखेंगे लोग, जो भी कुछ दो पैसा या कितने भी रुपए ज्यादा या कम जो भी लोग अर्न कर रहे हैं, वो बेसिकली या तो गुड्स के प्रोडक्शन से कर रहे हैं या तो सर्विसेज के प्रोडक्शन से कर रहे हैं। दो ही आपके पास में सोर्सेज होते हैं। तो कहीं ना कहीं इनकम की मैं बात करूंगा तो इनकम तो जब जनरेट होगी ना, जब आप गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करेंगे। तो एक साल के अंदर, अब एक एग्जांपल लेता हूं कि आप एक बिस्किट का पैकेट खरीदते हैं, दस रुपए उसको आप पे करते हैं, तो जो दस रुपए आपने उस बिस्किट को पे करा तो दस रुपए उस बिस्किट का क्या हो गया, प्राइस हो गया, उसकी ये वैल्यू हो गई, उसकी कीमत हो गई। अब ये दस रुपए कीमत किस तरीके से पीछे जाएगी? जो दुकानदार है उसने उसमें से एक रुपया अपना प्रॉफिट रखा होगा, तो बाकी नौ रुपए उसने पीछे सेल्समैन को दे दिया, सेल्समैन ने उस नौ रुपए में से पचास पैसा अपने पॉकेट में रखा होगा, साढ़े आठ रुपए उसने मैन्युफैक्चरर को दे दिया। मैन्युफैक्चरर ने उस साढ़े आठ रुपए में से एक रुपए एज अ प्रॉफिट अपने लिए रखा होगा। साढ़े सात रुपए बचे, साढ़े सात रुपए में उसने जो उसके यहाँ पे एम्प्लॉय काम कर रहा है उस एम्प्लॉय की तनख्वाह निकाली होगी। वहां पर जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है उस इलेक्ट्रिसिटी बिल को निकाला होगा। वहां पर जो उसने बैंक से लोन लिया होगा उसका इंटरेस्ट पे करा होगा। जो उसने लैंड लिया होगा तो उस मकान मालिक का इनकम बना, बैंक वाले का इनकम बना, जो एम्प्लॉय काम करता है उसकी इनकम बनी। तो ये आपका दस रुपए जो है, जो इस जो इस कमोडिटी है, इसकी जो प्राइस दस रुपए है, ये दस रुपए बेसिकली इसकी सिर्फ प्राइस ही नहीं है, बहुत सारे लोगों की इनकम है। तो आप दो वे में आप इस चीज को दे सकते हो, या तो एक लोगों की इनकम पे जाकर के आप इस चीज को समझ सकते हैं national income क्या है। दूसरा, हमारे नेशन में जितने भी गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस किया जाएगा उन सब की वैल्यू को अगर हम ले लें तो उतने ही लोगों की इनकम जनरेट होगी। तो दूसरे वे में आप ये भी कह सकते हो कि एक फाइनेंशियल ईयर में हमारे यहाँ पे जो फाइनेंशियल ईयर अप्लाई होता है फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक, तो एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक इस फाइनेंशियल ईयर में पूरे नेशन में जो भी गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस किया जाएगा उसकी जो प्राइस होगी उस कीमत भी अलग अलग होती है। एक फैक्ट्री में उसकी कीमत अलग होती है, होलसेल के पास जाके कुछ और हो जाती है, रिटेल के पास जाके कुछ और हो जाती है। तो किस कीमत की मैं बात कर रहा हूं? मैं फाइनल प्राइस की बात कर रहा हूं जहां पे कंज्यूमर उसको बाय करता है, मैं उसकी बात कर रहा हूं। तो जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज है उन सब की जो वैल्यूज है उन वैल्यूज को हम national income कहते हैं फाइनेंशियल ईयर के अंदर। अब दोनों ही चीजें बिल्कुल सही है कि लोगों की सभी की नेशनल के अंदर, नेशनल में रहने वाले जितने भी लोग हैं उन सबकी आमदनी का अगर आप सम कर दोगे तो वो हमारा national income है, ये भी बिल्कुल सही है। या फिर आप बोल देंगे कि जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस किया जा रहा है उनकी जो वैल्यू है, उनकी जो फाइनल प्राइस है, उसकी कीमत का जो सम है, जो उसके प्राइस का जो सम है, उसको हम क्या बोलेंगे, national income बोलेंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा यहां पर गुड्स एंड सर्विसेज की जब आप प्राइस लेते हो तो इसमें जो इस फाइनेंशियल ईयर में प्रोड्यूस हुआ है गुड्स एंड सर्विसेज उसी का ही प्राइस लोगे। जैसे आपका मकान पिछले साल भी था, उसकी कीमत एक करोड़ रुपए है, तो इस साल भी उसकी कीमत एक करोड़ रुपए नहीं लगाई जाएगी क्योंकि ऑलरेडी वो काउंट हो चुका है पहले, अब नया तो नहीं बना ना। हाँ, उसके ऊपर अगर आपने एक फ्लोर और बना दिया और उसमें आपका बीस लाख रुपए खर्च हो गया तो फिर वो बीस लाख रुपए कंसिडर किया जाएगा क्योंकि आपने वो इस साल काम किया है। मेरी बात समझ रहे हैं? तो यहां पर जो है रिपीटेशन नहीं लेंगे हम गुड्स एंड सर्विसेज का। जो लास्ट ईयर बनाया सो लास्ट ईयर काउंट हुआ है, जो इस साल बनेगा सिर्फ उसी को काउंट किया जाएगा। क्लियर? क्योंकि वही इनकम जनरेट करेगी। अब आप अपने मकान की जो दस साल पहले बनाए हैं उसको अगर आप इस साल काउंट करवाओगे तो इस साल तो लोगों की इनकम बनी नहीं है ना एक्चुअल में, वो तो जब बनी थी लोगों की इनकम जब आपने मकान बनवाया था। तो इसलिए हम यहाँ पर रिपीटेशन की कोई जगह नहीं रहती है। तो आइए क्या कहता है, what is the national income. National income क्या है? A national income estimate measures of value of commodities. समझ रहे हैं आप? ये Are national income estimate, बच्चे ये एक एस्टिमेशन होता है, बिल्कुल बिल्कुल एक्यूरेट और हंड्रेड परसेंट तो चीजें नहीं पॉसिबल है कि बिल्कुल आपने जो national income निकाला हंड्रेड परसेंट बिल्कुल ऐसा ही रहने वाला है। हाँ, मेरी इनकम बोलोगे तो मैं हंड्रेड परसेंट सही एक्सप्रेस कर सकता हूँ आपकी इनकम, और national income में कितने सारे लोग रहते हैं, अब इनके इनकम को कैलकुलेशन करने में थोड़ा सा ऊपर नीचे, और कुछ लोगों की इनकम का पता नहीं होता तो हमें अंदाजा लगाना पड़ता है कि इनकी इनकम इतनी होगी। जो लोग टैक्स पे नहीं करते हैं, गवर्नमेंट के नॉलेज में नहीं है, तो गवर्नमेंट उसका एक एस्टिमेशन ले लेती है, या फिर गुड्स एंड सर्विसेज में भी इसके प्राइसेस का एक एस्टिमेशन जाता है। तो इसीलिए बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होता है national income, बट एक एस्टिमेशन होता है। कुछ भी नहीं पता होने से अच्छा है होता है कि आपको एस्टिमेटेड पता है, क्योंकि गवर्नमेंट, अभी मैं बताऊंगा national income की इंपॉर्टेंस क्या है, बट फिलहाल अभी समझिए national income क्या है। तो एस्टिमेटेड मेजर्स, तो national, national income estimated, तो ये एक एस्टिमेटेड होता है, मेजर्स इसको आ, नापा जाता है। The volume of the commodities, जो कमोडिटीज है वो कितनी है, and services term out during a given period counted without duplication, जिसमें कि उन कम्युनिटी का डुप्लीकेशन नहीं होनी चाहिए, उनकी रिपीटेशन नहीं होनी चाहिए। मतलब ऐसी कम्युनिटी को हमें कंसीडर नहीं करना जो कि लास्ट ईयर भी काउंट हुआ था उस, उस आ, साल के national income में, उसको उस कम्युनिटी को हमें इस साल भी काउंट नहीं करना। तो विदाउट डुप्लीकेशन, क्यों हमें रिपीटेशन इसमें नहीं करना, इसको हम क्या बोलते हैं, national income. अब इसके इंपॉर्टेंस क्या है बच्चे, इसकी बहुत इंपॉर्टेंस है national income की, क्योंकि national income से गवर्नमेंट जो है अपनी national income की ग्रोथ को देखते ही गवर्नमेंट बहुत सारी पॉलिसीज बनाती है। अब गवर्नमेंट की पॉलिसीज जो है, बात करते हैं गवर्नमेंट की पॉलिसीज की। फॉर एग्जांपल, हमारा इन्फ्लेशन जो चल रहा है वो कितना चल रहा है, एक मैं एक एग्जांपल लेता हूं। मान लीजिए कि लोगों की आमदनी जो है, महंगाई पांच परसेंट बढ़ रहा है, इसका मतलब जो चीज पहले सौ रुपए में आ रहा था वो एक सौ पांच में आएगा, ठीक है। और national income जो है वो चार परसेंट बढ़ रहा है, इसका मतलब ये है कि पहले जितना आप कमा रहे थे उसमें चार परसेंट का इजाफा हुआ। पहले सौ रुपए कमा रहे थे तो आमदनी आपकी एक सौ चार हुई। अब जरा सोच के देखिए, सौ वाली चीज एक सौ पांच हो गई इन्फ्लेशन की वजह से, और national income में ग्रोथ की वजह से चार परसेंट की ग्रोथ है, तो सौ रुपए की आपकी आमदनी थी तो आपकी आमदनी एक सौ चार हुई। तो अब आपके पास एक सौ चार रुपए है और यहां पर आपके पास में एक सौ पांच रुपए की वो चीज बन चुकी है, तो एक सौ चार रुपए लेकर के एक सौ पांच वाली चीज खरीदने के लिए जाओगे तो आपको वो चीज नहीं मिलेगी, या उसकी मात्रा में आपको जो कॉम्प्रोमाइज की क्वांटिटी में आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। ये बात समझ गया, क्लियर है? तो कहीं ना कहीं national income बढ़ने के बाद भी उसका इंपैक्ट पॉजिटिव नहीं रहा, उसका इंपैक्ट आपके पास में नेगेटिव रहा। आप आगे जाने की जगह और आप बैकवर्ड हो गए, अब और आप इकोनॉमी हमारी बैकवर्ड चली गई। तो इसलिए national income का मेजरमेंट जरूरी होता है कि हम इस बात को समझ सकते हैं कि भैया कितने ग्रोथ की रिक्वायरमेंट है। अगर इन्फ्लेशन पांच परसेंट चल रहा है तो कम से कम पांच परसेंट से तो अभी भी national income के अंदर ग्रोथ होना चाहिए, जिससे कि हमारी इकोनॉमी आगे की तरफ जाएगी।
अगर हम national income का कैलकुलेशन करेंगे ही नहीं, वो पांच परसेंट इन्फ्लेशन रेट चल रहा है हमारा, उसको हम चलने देंगे और धीरे धीरे इकोनॉमी जो है बैकवर्ड जाती रहेगी। और ऐसे हम देखेंगे भाई हमारे national income चार परसेंट ग्रोथ हो रहा है, यहाँ पे इन्फ्लेशन पांच परसेंट, हमें national income का हमें मालूम पड़ गया कि कितना ग्रोथ है हमारे national income के अंदर। हम फटाफट इन्फ्लेशन पे कंट्रोल करने के लिए कोई ना कोई पॉलिसीज बनाएंगे, आरबीआई कोई ना कोई बैंक रेट ऊपर कर देगी, रेपो रेट ऊपर कर देगी, सीआरआर को बढ़ा देगी, कोई ना कोई स्ट्रेटेजी पॉलिसीज आ जाएगी, गवर्नमेंट अपने एक्सपेंडिचर को कम कर देगी। अब ये सारी बातें क्या कह रहा हूं, आगे चल के चैप्टर में एक एक करके पूरी डिटेल में बताने वाला हूं। बट मैं कुछ पॉलिसीज गवर्नमेंट कुछ कुछ जो है स्टेप गवर्नमेंट ले लेगी जिससे कि इकोनॉमी हमारी बैकवर्ड नहीं जाए। तो ये इसलिए पॉलिसीज बनाने में ये बहुत जरूरी होता है कि हमें हमारी पोजीशन पता हो कि एक्चुअल में हमें है कहां। अब किसी का भी आप कोई एक पर्सन का आप आंख बंद करके किसी पर्टिकुलर जगह पर आप छोड़ दो ले जा करके, और उसको ये नहीं पता कि वो है कहां पर, उसको बोलना है आपको, उसको एक एड्रेस देना है, बोलना आपको यहां जाना है, वो किसी से पूछ भी नहीं सकता है, तो वो कभी नहीं जा पाएगा क्योंकि उसको पता ही नहीं उस समय कि एक्चुअली वो है कहां पर। अगर आपको पता है कि आप है कहां पर, आपको जाना यहां पर है, तो आपको मालूम है कि कहां से क्या रास्ता आपको अपनाना है। तो इसलिए गवर्नमेंट को अपनी इकोनॉमी को आगे लेके जाना है, बट गवर्नमेंट को ये तो पता है कि इस समय एक्चुअल में आप वो है कहां पर, तो वो हमें national income से इसका एस्टिमेशन मिलता है, इसी का पता लगता है। तो इसलिए national income की अपनी एक इंपॉर्टेंस है। तो ये दादा भाई नौरोजी ने इसको इनको स्टार्ट किया था। अब national income पे हम जाएं और उससे रिलेटेड हम मेथड्स को पढ़ें और उस पर जाएं, बट छोटे छोटे टर्म्स के साथ में आपको पहले फेमिलियर होना पड़ेगा, क्योंकि थ्योरी में इन टर्म्स का यूज होगा तो उस समय आप कंफ्यूज होंगे कि सर ये क्या चीज है। इसलिए कि टर्म से मैं आपको जो है करवा रहा हूं। खुशी जैन पूछ रही है सर बुक कौन सी लेनी है? बच्चे बुक कोई सी नहीं लेनी, जो मैं पीडीएफ पढ़ा रहा हूं इस पीडीएफ से करना है, क्योंकि मैं ऑलरेडी बहुत सारे कंटेंट को देखते हुए पढ़ते हुए अपने एक पीडीएफ को बना रहा हूं, तो किसी एक पर्टिकुलर जगह से मेरी पीडीएफ नहीं है। तो आपको मैं पांच बुक बता दूं और छह बुक बता दूं तो आप वो सब चीजें लेना आपके लिए आ, उसको मैनेज करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, लेना भी आपके लिए बड़ा एक्सपेंसिव रहेगा और मैनेज करने में किससे क्या पढ़े नहीं पढ़े वो आपके लिए बड़ा चैलेंजिंग हो जाएगा। इसलिए मैं आपको बताता हूं कि बुक के मामले में कोई सी बुक नहीं लेनी, मेरा जो है पीडीएफ है यही सफिशिएंट है आपका, इसके अलावा आपका कुछ भी नहीं है। और दूसरा जब आपका टेन ईयर आएगा शिवदास का तो मैं टेन ईयर एक आपका लगवा दूंगा। क्लियर है बच्चे? बस दो चीज। तीसरी चीज अपने माइंड को डाइवर्ट मत करना। ये आपको जो पढ़ाऊंगा, जो थ्योरी, जो डेफिनेशन, ये सब आपके पास में वीडियो के साथ में कंटेंट में आपको मिलेगा ये। हाँ जी, तो आइए बच्चे, तो सबसे पहला आ, है define the consumption goods and capital goods. भैया सबसे पहले Consumption goods क्या होता है और Capital goods क्या होता है, दोनों के अंदर आपको समझना होगा, क्योंकि टर्म्स यूज होंगे आगे चल के, ये सारी बातें डिस्कशन में आएंगी। बच्चे Consumption goods और एक है Capital goods, दोनों क्या होती है? क्लियर है? Final goods can be classified into the two groups, consumption goods and capital goods. देखिए एक होता है फाइनल गुड्स। अब सवाल है सर ये फाइनल गुड्स क्या होता है, तो फिर भी मैं अभी भी आपको बताता हूं और आगे भी ये क्वेश्चन आएगा तो मैं आगे ही बताऊंगा। फाइनल गुड्स वो गुड्स होता है कि जो कि पूरी तरीके से कंप्लीट प्रिपेयर हो चुका है कंज्यूमर तक जाने के लिए।
जिसके अंदर नहीं तो कोई वैल्यू एडिशन होगी। अगर कोई गुड्स एक मैन्युफैक्चरर के पास में पड़ा हुआ है तो फाइनल गुड्स के स्टेज पे नहीं है, क्योंकि उसके अंदर वैल्यू एडिशन होगा। कैसे होगा? जब होलसेलर उठा के लेके जाएगा तो वैल्यू बढ़ा करके रिटेलर को बेचेगा। तो जब एक मैन्युफैक्चरर के पास में पड़ा हुआ है तो वो भी फाइनल गुड्स नहीं है। वो गुड्स अगर एक होलसेलर ले आया अपने घर पे तब भी वो फाइनल गुड्स नहीं है, क्योंकि वो होलसेलर उसकी वैल्यू को बढ़ा करके रिटेलर को बेचेगा, और वो रिटेलर उस गुड्स को अपने घर पे ले आया या फिर अपने, अपने जो है गोडाउन में ले आया तब भी वो फाइनल गुड्स नहीं है, क्योंकि वो रिटेलर भी उसकी वैल्यू को बढ़ा करके बेचेगा। जब कंज्यूमर उस गुड्स को ले लेगा तब वो फाइनल गुड्स है, क्योंकि कंज्यूमर उस गुड्स को बेचेगा नहीं, वो कंज्यूम करके उसको वहीं पर अपने लिए यूज कर लेगा, उसकी वैल्यू एडिशन नहीं होगी। क्लियर है? तो इसी को हम क्या बोलते हैं बच्चे? इसी को हम बोलते हैं फाइनल गुड्स, जिसके अंदर वैल्यू एडिशन अब नहीं होगा और जो कि आउटपुट के सारे प्रोसेस को क्रॉस कर चुका है, उसकी बाउंड्री को क्रॉस कर चुका है। एक बाउंड्री होती है, कई बार क्या होता है जैसे आप देखते हैं कि चीजें फैक्ट्री से किसी फॉर्म में आ रही है, फिर उसकी पैकिंग वगैरह करके होलसेलर ने उसको अपना जो है आ, उस पर लोगो लगा करके और आगे उसने पास कर दिया, तो कहीं ना कहीं प्रोडक्शन के पूरे की पूरी बाउंड्री को उसने क्रॉस नहीं करा, अभी भी उसमें कुछ चीजें चल रही हैं। रिटेलर ने क्या करा, उसको उठाया और उठा करके एक दो तीन फ्रूटी डाली, एक दो चिप्स डाले, दो तीन बिस्किट डाली, पचास रुपए का सामान डाला, अच्छे से बढ़िया सा पैक कर दिया और दो सौ रुपए का दिवाली गिफ्ट बना दिया। तो उसने भी क्या करा, कुछ चीजें उसमें और ऐड कर दी हैं कि पैकिंग वगैरह इसे ऐड कर दी, तो प्रोडक्शन की बाउंड्री को अभी भी क्रॉस नहीं हुआ है। हाँ, अब इसके बाद वो कंज्यूमर उठा रहा है तो अब उसके अंदर कुछ भी प्रोडक्शन का प्रोसेस आगे नहीं होगा, वो अपने घर लेके जा चुका है। अब नहीं तो होलसेलर से घर पे जाएगा, भैया मुझे इसमें कुछ काम करना रह गया है, नहीं तो इसमें जो है कोई मैन्युफैक्चरर जाएगा, ना तो रिटेलर जाएगा। तो ऐसे गुड्स जो की प्रोडक्शन की बाउंड्री को क्रॉस कर चुकी है और वैल्यू एडिशन को उसमें और आगे नहीं होगा, उस सिचुएशन में गुड्स को हम फाइनल गुड्स कहते हैं। क्लियर है बच्चे, समझ गए? तो बात यहां पर मैं कर रहा हूं फाइनल गुड्स की। तो फाइनल गुड्स बेसिकली दो टाइप की होती हैं, एक कंज्यूमर गुड्स होती है और एक Capital goods होती है, फाइनल गुड्स। अब सवाल है कि सर कंज्यूमर गुड्स कौन सी होती है और Capital goods कौन सी होती है। जैसे आप इमेजेस से देख सकते हैं कि ये सारे के सारे गुड्स आपके पास में जो है ये कंज्यूमर गुड्स है। ये गुड्स आप देख रहे हैं, ये कंज्यूमर गुड्स है, ये कंज्यूमर गुड्स है। तो क्लासिफाइड करना आपको, ये कंज्यूमर गुड्स या फिर आप Consumption goods भी बोल सकते हैं, दोनों ही आपका एक ही चीज है, Consumption goods है ये। और ये क्या आपका Capital goods, बट इसकी भी अपनी एक डेफिनेशन है, मैं इसकी डेफिनेशन पे आता हूं। Capital goods, बच्चे, जो Capital goods है ना, ये किसी के घर में नहीं हो सकता, कभी भी नहीं मिलेगा। ये हमेशा एक फर्म के पास में होता है। अब वो फर्म या फिर हमेशा ये बिजनेस के अंदर होता है इन्वॉल्व, चाहे वो कोई रिटेलर हो उसके पास में हो सकता है, चाहे कोई होलसेलर हो उसके पास भी हो सकता है, चाहे कोई मैन्युफैक्चरर हो उसके पास में भी हो, चाहे गुड्स को प्रोड्यूस कर रहा है या फिर वो सर्विस को प्रोड्यूस कर रहा है। ये जो भी फर्म होता है, जो बिजनेस होता है, उसके अंदर ये गुड्स पाए जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं अपना एग्जाम्पल ले रहा हूं कि मैं यहां पर भी एक सर्विस का प्रोडक्शन कर रहा हूं, तो मेरे पास में कौन सी गुड्स कैपिटल है? मेरे घर में कोई भी, मेरे घर में जितने भी गुड्स है ना, उनमें से कोई सी भी कैपिटल नहीं मिलेंगे। पर जो मेरे फर्म में, जो इस स्टूडियो रूम में जो Capital goods है, मैं उसके बारे में बता देता हूं। ये स्मार्ट बोर्ड जो आप देख रहे हैं ना, ये Capital goods है मेरे लिए। क्यों? क्योंकि ये जो है मेरे को सर्विस प्रोड्यूस करने में लॉन्ग टाइम तक ये मुझे हेल्प प्रोवाइड करवाएगा। ऐसा नहीं है मैंने आज पढ़ाया और आज मेरा स्मार्ट बोर्ड जो है अब आगे यूज में नहीं आएगा। ये सर्विस को प्रोड्यूस करने में या गुड्स को प्रोड्यूस करने में बार-बार मैं इसका यूज करूंगा, इसका रिपीटेशन होगा। ये कैमरा जो मेरे सामने लगा हुआ है, ये कैमरा भी मेरे लिए Capital goods है, क्योंकि मैं जो प्रोड्यूस कर रहा हूं, आप सर्विसेज प्रोड्यूस कर रहा हूं, उसमें इस चीज का इस्तेमाल मैं लॉन्ग रन तक बार-बार करूंगा। तो एक फर्म के अंदर जो ऐसी गुड्स होती हैं, वो गुड्स कौन सी गुड्स होती हैं? वो Capital goods होती हैं। हाँ, ये फाइनल गुड्स भी है। ये फाइनल गुड्स क्यों है बच्चे? मैं स्मार्ट बोर्ड को कोई बेचने वाला नहीं हूं, स्मार्ट बोर्ड पे मैं कुछ भी अब एडिशनल वर्क नहीं करवाने वाला हूं। तो ये प्रोडक्शन की बाउंड्री क्रॉस कर चुकी है, अब इसकी वैल्यू में कोई एडिशन भी नहीं होने वाला, जिस कीमत पे मैं लाया अब खत्म। तो इसलिए एक फर्म के पास में ऐसी गुड्स जो कि वो आगे उसको बेचेगा नहीं और उस पर गुड्स वो पड़ा रहेगा और उसको प्रोडक्शन में वो हेल्प करेगा, तो वो वाले गुड्स जो है उसको Capital goods कहते हैं। अब फर्म में है, मान लीजिए कि मेरे पास में जो है आ, मैं एक पीडीएफ बनाता हूं। मान लीजिए कि मैंने एक, मैंने एक पीडीएफ बनाया और पीडीएफ बना करके और मैंने इसको पेड कोर्स में एक अलग से मैंने लॉन्च कर दिया कि भैया ट्वेंटी रुपीज इसका प्राइस, एग्जांपल के लिए मान लीजिए। तो ये मेरे पास में गुड्स है, बट ये मेरे लिए Capital goods नहीं है। क्यों? क्योंकि मैं इसको क्या कर रहा हूं, मैं इसको अपने प्रोडक्शन में लॉन्ग रन तक यूज में नहीं लाऊंगा, इसको तो मैं निकाल रहा हूं अपने फर्म से बाहर। क्लियर है बच्चे? तो एक फर्म के पास में जैसे आप देख रहे हैं ना, ये जो मशीनरी है, इस मशीन से वो लॉन्ग रन तक प्रोडक्शन करता रहेगा, इस मशीन को वो फर्म उठा करके नहीं बेचेगी। लेकिन हाँ, वो फर्म जो कि ये मशीन बेचती होगी, उसके बाद जो मशीन पड़ी होगी उस समय उसके लिए ये Capital goods नहीं होगी। बात समझ गए? क्लियर है? अब आप बोलोगे सर एक और एग्जांपल लेते हैं। आपके घर में आ, मिक्सी होगा जिससे कि आप जूस वगैरह निकालते हैं, मसाला वगैरह पीसते हैं, और मसाला पीसने वाले के पास में भी है वो चीज, दोनों के पास में लॉन्ग रन तक यूज होता है। क्लियर है? लेकिन जो आपके घर में मिक्सर है वो Capital goods नहीं है, क्योंकि वो प्रोडक्शन में यूज नहीं आ रहा है, वो Consumption में यूज आ रहा है।
लेकिन जो मसाला बेचने वाले के पास है वो मिक्सर है जिससे वो मसाला बना करके आपको देता है, उसके लिए सेम वही चीज, वही प्रोडक्ट Capital goods के अंदर कंसीडर होगी, क्योंकि वो वहां पर प्रोडक्शन कर रहा है। तो प्रोडक्शन के प्रोसेस में जो लॉन्ग रन तक यूज में आएगा उस गुड्स को हम, उस फाइनल गुड्स को हम Capital goods कहते हैं। क्लियर है बच्चे? और बाकी सारे के सारे गुड्स हो गए, इसको छोड़ दीजिए, सारे गुड्स आपके पास में Consumption goods की कैटेगरी के अंदर आ जाएंगे। फॉर एग्जांपल Consumption goods देख सकते हैं, जिन सब का हम Consumption करते हैं, मशीन उठा के हम नहीं खा लेंगे। और दूसरे, दूसरा डिफरेंस बताऊं मैं बच्चे, जैसे कि मान लीजिए कि, आ, यहां से मैंने जो है, आ, हॉर्लिक्स उठाया और हॉर्लिक्स उठा करके मैंने उसको पी लिया, डायरेक्ट सेटिस्फाइड आया, हॉर्लिक्स से मजा आ गया। क्लियर है बच्चे? लेकिन हॉर्लिक्स बनाने में जो कंपनी के जो इस मशीन ने लगी थी, वो जो मशीन से पैकिंग वैकिंग जो हुई है, इसकी वजह से तो वो हॉर्लिक्स मेरे घर तक आ पाया। तो जो मुझे सेटिस्फेक्शन मिला उसमें इसका भी रोल है और इसका भी रोल है, लेकिन इसका रोल डायरेक्ट, ये डायरेक्ट मुझे सेटिस्फाइड कर रहा है और ये मुझे इनडायरेक्ट सेटिस्फाइड कर रहा है। तो जो कंज्यूमर Consumption goods होते हैं ना, कंज्यूमर को डायरेक्टली सेटिस्फाइड करती है। फॉर एग्जाम्पल आपने कभी कहीं पे खड़े होकर गन्ने का जूस जरूर पिया होगा, तो गन्ने का जब जूस पिया आपने तो आपको पी के बड़ा मजा आया, तो गन्ने ने आपके अंदर गया, गन्ने का जूस आपके अंदर गया, तो उस केस में वो जो गन्ना है वो आपके लिए ऐसा Consumption goods हो गया। बट वो गन्ने के जूस आप तभी पी पाए जब वो मशीन उसको जूस में कन्वर्ट कर पाया, जूस निकाल पाया। तो मशीन से भी आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, बट मशीन से आपको इनडायरेक्ट सेटिस्फेक्शन मिल रहा है। तो आप डिफरेंसेस कर पा रहे हो कि Consumption goods क्या है और Capital goods क्या है। तो कंज-, तो Capital goods वो गुड्स होता है जो कि प्रोडक्शन के प्रोसेस में लॉन्ग रन तक यूज में आता है और कंज-, और जो है ये इनडायरेक्टली कंज्यूमर को इनडायरेक्टली सेटिस्फाइड करता है। और Consumption goods वो होता है कि जो कि कंजम-, जो कंज्यूमर को डायरेक्टली सेटिस्फाइड करता है। अब classification of the final goods आप देख सकते हैं, Consumption goods और Capital goods दोनों ही क्या होते हैं हमारे, दोनों ही हमारे अगर देखेंगे आप तो दोनों ही हमारे पास में फाइनल गुड्स होते हैं। तो डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, Consumption goods का क्या रहता है definition. Consumption goods refer to those goods which satisfied the wants of the consumers directly. ये बात मैंने कही थी। देखिए जो मैं बात कहूंगा, जो मैं एग्जांपल लूंगा, टू द पॉइंट रिलेटेड जो, जो लिखा हुआ है मैं उसी से उठा करके एग्जांपल लूंगा, ताकि आपको जब पढ़ना होगा, जब लर्न करना होगा तो आप रीड करते हैं आपके दिमाग में वही चीजें क्लिक हो। अब मैं एग्जांपल अननेसेसरी ले रहा हूं या फिर मैं चीजें अननेसेसरी बोल रहा हूं घंटे भर तक, पर जब आप थ्योरी में, कंटेंट में, जब आप रीडिंग में जाते हैं तो चीजें वहां पे आपको कुछ और मिल रही है, तो थोड़ा थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर है, बाकी उसको पढ़ा नहीं जा रहा, उसको याद नहीं किया जा रहा है, ये समस्या पैदा हो जाती है। इसलिए जो चीज लिखा है मैं उसी पे बात करूंगा। Consumption goods refer to those goods which satisfied the wants of the consumers directly. For example, bread, butter, shirts, pen, television, furniture, etc. Consumption goods can further be subdivided into the following. पहले मैं Consumption goods के बारे में पूरा डिटेल बता देता हूं, मैं आऊंगा अभी Capital goods के ऊपर आऊंगा, उसको मैंने अवॉइड नहीं करा है, बट Consumption goods जब चल रहा था तो आप पूरा Consumption goods चलेगा, तो पता लगे Consumption goods क्या होता है। उसको, उसको क्लासिफाइड किया गया Consumption goods को अलग अलग। एक होता है बच्चे Durable goods. Durable goods कौन सी गुड्स होती है? ड्यूरेबल गुड्स सारे Consumption goods होती हैं। ये भी आपके घर में देखने को मिलेगा ना आपको, ये ये speakers, amplifier, LED on, clear है बच्चे? ये सारी चीजें आपको अपने घर में देखने को आपको मिलेगा। तो ये सारी की सारी चीजें भी लॉन्ग रन तक यूज में आती है, बट ये कंज्यूमर गुड्स है क्योंकि इससे आप किसी प्रकार का कोई भी, कोई भी किसी भी टाइप का कोई भी प्रोडक्शन नहीं कर रहे हो, तो ये आपके लिए एज अ Consumption goods हो गया। अब ये Consumption goods है ना, ये आपका दो तीन चार पांच दस साल पंद्रह साल तक चलेगा, तो इसको ड्यूरेबल Consumption goods कहते हैं। ड्यूरेबल का मतलब जो जिसका ड्यूरेशन लंबा हो, तो ये ड्यूरेबल Consumption goods है। It refer to those goods which can be use again and again over a period of a time. तो जो कंसिडरेबल पीरियड है उस टाइम के अंदर ये बार बार यूज में आता है। For example television, refrigerator etcetera. Semi durable goods कौन सा होता है? सेमी, सेमी मतलब होता है थोड़ा आधा, फिफ्टी फिफ्टी। तो ड्यूरेबल है बट उतना नहीं है जितना कि आपने ऊपर पढ़ा फर्स्ट पॉइंट में। सेमी मतलब कि थोड़ा आधा है। एग्जाम्पल के लिए सेमी ड्यूरेबल में आप देखेंगे, अभी इसका मैं अगला एग्जाम्पल लूंगा। सेमी ड्यूरेबल के अंदर आपके पास में goods which can be use for a limited period. For example जो स्वेटर है, जो शर्ट है, आप देख रहे हैं ना, ये सेमी ड्यूरेबल गुड्स हो गया। ये नहीं कि दस पंद्रह साल यूज में आएगा, ये एक साल छह महीने डेढ़ साल यूज में आएगा, उसके बाद इसको आप यूज करना बंद कर देंगे। तो बहुत लंबा, बहुत लंबी लाइफ नहीं है इसकी, तो इसको सेमी ड्यूरेबल गुड्स कहते हैं हम, like clothes, crockery, shoes etcetera. ये आप देख रहे हैं ना वेजिटेबल, ये आप देखिएगा। और non durable goods, non durable goods क्या होता है? जिसको एक बार यूज करा और उसका जो एग्जिस्टेंसी है उसकी वो खत्म, फिनिश हो जाती है। दूध है, पिया, अब उस गिलास में देखो दूध कहाँ है, खत्म। तो चपाती आपने खाया, सब्जी आपने खाया, चप, देखो सब्जी कहाँ है, वो खत्म। जिस चीज को आप कंज्यूम कर लेते हो, यूज कर लेते हो, उसके बाद उसकी एग्जिस्टेंसी खत्म हो जाती है। बट टेलीविजन आपने यूज करा, एक मूवी देखा, वो खत्म थोड़ी हो गया, वो फिर से देख सकते हो उस पर आप। कपड़े एक बार पहने, खत्म थोड़ी हो गया। तो ये सब ड्यूरेबल और सेमी ड्यूरेबल गुड्स की कैटेगरी में थे। लेकिन आपका बात करूं अगर मैं नॉन ड्यूरेबल गुड्स, तो goods which are used, for example ये सारी चीजें ऐसी हैं, ये नॉन ड्यूरेबल गुड्स है, इसकी लाइफ ज्यादा दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पांच दिन अपने पास में स्टोर करके आप रख सकते हैं। गुड्स which are, इसलिए इसको हम बोलते हैं नॉन ड्यूरेबल। इसका कोई ड्यूरेबल नहीं है कि आप साल भर के लिए सब्जी अपने घर में लाके रख, रख रहे हैं। Goods which are used up in the single act, एक बार यूज करा खत्म, of consumption are known as the non durable goods. These goods can not be used more than once, एक से ज्यादा बार आप यूज नहीं कर सकते इस गुड्स को। They lose their identity in a single act, एक बार यूज करा उसका उसकी आइडेंटिटी खत्म of consumption. For example milk, bread, food grains, paper etcetera. और कुछ चीजें क्या होती है, अब, अब तक तो हम बात कर रहा था गुड्स की, लेकिन आपको समझाऊंगा सर्विसेज क्या होता है। देखिए, जिस चीज को आप देख सकते हैं, जिस चीज को आप छू सकते हैं, वो गुड्स होता है। फॉर एग्जाम्पल आपके हाथ में जो मोबाइल है या फिर आपके पास जो लैपटॉप है जिसमें आप मेरी क्लास देख रहे हैं, दोनों ही गुड्स हैं।
लेकिन सिर्फ आप अपने मोबाइल और लैपटॉप का यूज नहीं कर रहे हो इस समय मेरी क्लास को देखने के लिए। इस समय आप कुछ ऐसी चीज का भी इस्तेमाल कर रहे हो जिसको देखा और छुआ नहीं जा सकता, जो कि इंटेंजिबल है, जिसको आप टच नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल इंटरनेट, आप इंटरनेट की हेल्प से ही मेरी क्लासेस को देख पा रहे हो, तो इंटरनेट की इसमें आ जाएगा, सर्विसेज में आ जाएगा। तो ऐसी चीज को जिसको हम यूज कर रहे हैं बट उसको वो, अ, टेंजिबल है, देख सकते हैं, छू सकते हैं, वो हमारे लिए गुड्स होता है। और ऐसी चीज को हम यूज कर रहे हैं बट उसको हम देख और छू नहीं सकते हैं, वो चीजें हमारे लिए इंटेंजिबल जो चीजें होती हैं उसको हम सर्विसेज की कैटेगरी में रखते हैं। तो सर्विसेज के बारे में बात करता हूँ। Services refer to the non material goods. इसमें किसी भी तरीके का कोई मटेरियल इंटरनेट में, नेटवर्क में कोई मटेरियल यूज थोड़ी हो रहा है। तो goods which is directly satisfied the human wants, जो कि भैया ह्यूमन वांट्स को सेटिस्फाइड कर रहे हैं, तो आप क्लास देख रहे हो, आप सेटिस्फाइड हो भी रहे हो। They are the intangible activities, उसको देखा नहीं जा सकता है, अदृश्य रहती हैं। They can neither be seen nor touch, उसको देखा और छुआ नहीं जा सकता। For example the services of teachers, doctors, bank etcetera. Doctor आपको देख करके और आपको जो वो मेडिसिन देता है, मेडिसिन गुड्स हो गया, पर उस मेडिसिन का जो इफेक्ट आता है आपके शरीर में और आप ठीक हो जाते हैं, जो उसने सर्विसेज आपको दी, ये इंटेंजिबल चीजें, तो ये चीजें हैं सर्विसेज आगे। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? अब बच्चे बात करते हैं हम यहाँ पर किसकी, Capital goods की। अब बच्चे हम यहाँ पे बात करेंगे Capital goods की। तो capital goods are those final goods which help in, देखिए Capital goods वही होता है, अगर आप किसी चीज का प्रोडक्शन कर रहे हो, उस प्रोडक्शन में क्या करेगा वो आपको, वो आपको हेल्प करेगा, हेल्प इन प्रोडक्शन। मैंने बार बार कहा था, घर के अंदर भी ड्यूरेबल गुड्स हैं, फर्म में भी ड्यूरेबल गुड्स हैं, पर जो घर पे जो गुड्स पड़ी हुई हैं, जो रेफ्रिजरेटर वगैरह है, ये प्रोडक्शन में हेल्प नहीं कर रहा है, तो ये Consumption goods है। बट यही सेम रेफ्रिजरेटर एक मेडिकल शॉप पर है, जहां पर कि इंजेक्शन वगैरह रखने के वो काम में आता है, तो वहां पर वो जो चीजें हैं उनको सर्विसेज में उनको हेल्प कर रही है, सर्विसेज प्रोवाइड करने में, तो उनके लिए वो एज अ Capital goods के अंदर आ जाएगा। Of other goods and services, for example the plant and machinery, equipments, etcetera. Some points about the capital goods, they are used in a future for the production activity purpose of the have to the expected lifetime of the several year. Expected होता है कि बहुत साल तक इसका हम बार-बार इस्तेमाल कर पाएंगे। They do not lose their identity. एक बार यूज करा वो खत्म ऐसा हो जाए, ऐसा होता नहीं इन द प्रोडक्शन प्रोसेस। अब मन में होगा कि सर ये प्रोडक्शन प्रोसेस क्या है, तो एक गन्ने वाला अपने गन्ने के मशीन से जूस निकाल रहा है तो प्रोडक्शन का प्रोसेस चल रहा है, लेकिन उस जूस निकलने का तो मशीन खत्म नहीं हो जाती है, तो उसको हम प्रोडक्शन प्रोसेस कहते हैं। तो वो अपनी आइडेंटिटी को लूज भी नहीं करेगा। They no, they don't get merge in, uh, in the process of output.
ये मर्ज भी नहीं होता। अगर आप वो जूस निकाल रहे हैं तो जूस के साथ में मशीन मिलकर के मिक्स होकर के ग्लास में नहीं जा रहा है, जग में नहीं जा रहा है। बात को समझ रहे हैं? मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो मेरा सर्विसेज जा रहा है, ये मेरा स्मार्ट बोर्ड का कुछ भी हिस्सा मर्ज होकर नहीं जाएगा इसमें, तो ये मर्ज नहीं होता प्रोडक्शन में। दे नीड रिपेयर, हाँ इसको जरूरत पड़ सकता है कि रिपेयर हो, replacement over a time as they are depreciate. एक समय होता है, पांच साल चलेगा, दस साल चलेगा, उसका इसको रिप्लेस कर सकते हैं हम। They have the derived the demand as their demand is derived from the demand for the other goods which can have to the produce. हाँ, जैसे जैसे Consumption goods की डिमांड बढ़ेगी वैसे वैसे Capital goods की डिमांड बढ़ती है, क्योंकि उसको प्रोड्यूस करने के लिए Capital goods की रिक्वायरमेंट रहती है। क्लियर है बच्चे? तो आप इस चीज को आप देख लीजिएगा कि consumer goods and capital goods. Clear है बच्चे? हाँ, तो differentiate between the consumption goods versus and capital goods. तो डिफरेंशिएट क्या करोगे? Satisfaction of human wants, consumption goods directly satisfied करता है, these goods satisfied the human wants directly, और Capital goods इनडायरेक्ट सेटिस्फाइड करता है, such goods satisfied the human wants indirectly. Production capacity के ये किसी भी तरीके के आउटपुट को प्रमोट नहीं करता, प्रोडक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करता है, but they help in the rising the production capacity, ये प्रोडक्शन के अंदर हेल्प करता है। Expected life, most of the consumption goods expect the durable goods have the limited expect. भाई Consumption goods सिर्फ एक ड्यूरेबल गुड्स है, बाकी सबकी लाइफ इतनी ज्यादा नहीं रहती है जितने की Capital goods की लाइफ रहती है। Capital goods की कंपेरेटिव लाइफ ज्यादा रहती है। क्लियर है बच्चे, समझ गए? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये इमेजेस के थ्रू भी आप एक Consumption goods को समझ पा रहे होंगे, इस इमेजेस के थ्रू भी आप एक Capital goods को समझ पा रहे हैं। तो एकदम से आपके मन में क्लिक भी कर रहा होगा, तो समझने में आपको ये बहुत अच्छा कंफर्टेबल आपके लिए होगा। क्लियर है? Explain the terms of the final goods. तो अब आज फर्स्ट क्लासेस थी तो फर्स्ट क्लास छोटा रखेंगे, और आपकी क्लासेस की टाइम टेबल जो टाइम है वो क्या रहने वाला है वो मैं आपको बता देता हूं, वो आपका ten fifteen A M morning में रहने वाला है। क्लियर है बच्चे? तो इस बात का ध्यान रखेंगे। क्लासेस कब रहेंगी आपकी? टेन फिफ्टीन ए एम मॉर्निंग का बैच रहेगा आपका। क्लियर है बच्चे? लाइव क्लासेस का, और ये रिकॉर्ड फॉर्म में आपके पास में जाएगा, तो आप कंटेंट में जाकर देखेंगे तो क्लासेस और जो अभी पढ़ा है ये सारा नोट्स उस क्लासेस के साथ में एक पीडीएफ फॉर्म में, फाइल फॉर्म में आपको मिल जाएगा। तो टेन फिफ्टीन ए एम आपकी क्लासेस रहेंगी और ये क्लासेस आपकी टीटीएस में रहेंगी। क्लियर है बच्चे? आज क्लास नहीं हुई इस टाइम पर, कारण था बारिश की वजह से मैं स्टूडियो में लेट पहुंच पाया, बट आपकी जो है, जो आपकी परमानेंट जो टाइमिंग है अभी ये रखी गई है ten fifteen A M to one hour की क्लासेस इलेवन फिफ्टीन ए एम, और ये शेड्यूल आपका टीटीएस का रहेगा। क्लियर है? और आगे चल करके कोर्स किस स्पीड से आपका हो रहा है, सिलेबस कितना रह रहा है, एग्जाम आपका कब है, उन सब चीजों को देखते हुए क्लासेस की फ्रिक्वेंटली बढ़ाई भी जा सकती है कि जो तीन दिन है वो रेगुलर में भी जा सकता है, बट वो उसके अकॉर्डिंग जाएगा, पहले एग्जामिनेशन वगैरह कब है उन सब चीजों को देख करके। बट फिलहाल अभी जो क्लासेस की टाइम टेबल आपकी है वो यही रखी हुई है।
हाँ जी, टीटीएस में क्लासेस होंगी। तो आपको इस चीज के लिए हमें बार बार अवेयर करने की नीड नहीं है, मैंने एक बार अनाउंस कर दिया है आपको, आप हमेशा अपने माइंड में रखिएगा कि भैया आपकी क्लासेस रहेंगी इस समय। क्लियर है? Thank you ji, thank you so much.